इस वीडियो में बताने वाले हैं केमिस्ट्री का चैप्टर फर्स्ट, जिसका नाम है ठोस अवस्था। इंग्लिश में बोला जाता है उसको सॉलिड स्टेट। इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है इसका, स्टॉक की दोष, स्टॉक की शॉटकी दोष के कारण ठोस का घनत्व। बताना है कि शॉटकी दोष के कारण ठोस का घनत्व क्या होता है, बढ़ जाता है, घट जाता है, शून्य होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो शॉटकी दोष के कारण ठोस का जो घनत्व होता है वो घट जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, N I zero point nine eight O one point zero zero में एन आई प्लस टू का प्रतिशत होगा। अब इसमें प्रतिशत बताना है तो इसका प्रतिशत हो जाएगा नाइन्टी सिक्स परसेंट। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, N A C L crystal में S R C L two crystal बाहर से डालने पर एक ठोस विलयन प्राप्त होता है जिसमें एन ए धनायन के स्थान पर, अब बताना है इस चारों में से राइट आंसर क्या होगा। S R plus two ion प्रतिस्थापित होगा या क्लोरीन ऋणायन प्रतिस्थापित होगा या S R C L two प्रतिस्थापित होगा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, S R plus two ion क्या होगा, प्रतिस्थापित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि यदि बैंड गैप 0.7 ईवी हो तो वह होगा। अगर बैंड गैप जीरो दशमलव सात इलेक्ट्रिक वोल्ट होगा तो वह होगा, तो वो अर्धचालक होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन जी ई यानी कि इसका पूरा नाम होता है जर्मेनियम और शॉर्ट नेम है जी ई। तो जी ई अर्धचालक के साथ उपस्थित ऑस्मियम होता है ए एस, ठीक है, तो ए एस है तो ये डिपेंडेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल में एकक कोशिकाओं की लगभग संख्या होगी। तो अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल में एकक कोशिकाओं की संख्या कितनी होगी, तो एक दशमलव पाँच गुने दस पे पावर तेईस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फलक केंद्रित घनीय जालक में एक एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या होगी, तो इसका आंसर हो जाएगा चार, यानी परमाणुओं की संख्या कितनी होगी तो चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रेंकेल तथा शॉटकी दोष होते हैं परमाणु दोष, ये दोनों जो दोष होते हैं ना वो परमाणु दोष होते हैं। बीसीसी एकल से एकल सेल की संकुलन क्षमता होती है तो अड़सठ परसेंट होती है। एफ सी सी एकक सेल की संकुलन क्षमता कितनी होती है? तो इसका होता है चौहत्तर परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन में बताना है कि इनमें से कौन सही है। तो इसमें चार ऑप्शन है, जिसमें से एक ऑप्शन बी नंबर जो है वो सही है, D is equal to M N by N A Q. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यदि किसी क्रिस्टल में R plus by R minus less than zero point four one four तो समन्वय संख्या होगी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसका समन्वय संख्या कितना होगा? तो छः। यदि R plus by R minus यानी आर धनायन बटा आर ऋणायन का मान है zero point two two five तो समन्वय संख्या होगा चार। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, यदि आर धनायन बटा आर ऋणायन बराबर जीरो दशमलव सात तीन दो तो समन्वय संख्या होगी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समन्वय संख्या कितना होगा? तो समन्वय संख्या इसका जो होगा वो आठ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस धातु की समन्वय संख्या आठ होती है? तो के यानी पोटेशियम, ये शॉर्ट में के है, इसका पूरा नाम होगा पोटेशियम। तो पोटेशियम जो है के धातु की समन्वय संख्या आठ होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन आयनिक क्रिस्टल का उदाहरण है? N A two S O four, N A two S O four ionic crystal के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रैग समीकरण है, बताना इसमें ब्रैग समीकरण कौन है? तो एन लैम्डा बराबर टू डी साइन थीटा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि लैम्डा का मान एक दशमलव पाँच चार एंगस्ट्रॉन्ग, थीटा का मान दो दो दशमलव पाँच यानी बाईस दशमलव पाँच डिग्री तथा एन का मान एक हो तो डी का मान होगा, तो डी का मान हो जाएगा दो दशमलव जीरो एंग एक angstrom. Next question, body centred cubic एकक सेल में लैटिस बिंदुओं की संख्या होती है, तो इसमें हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा दो। Right answer option number C answer हो जाएगा इसका। और इसका क्या कितनी संख्या होती है? तो दो होती है। Next question, simple simple cubic एकक सेल की संकुलन क्षमता होती है, तो सिंपल क्यूबिक एकक सेल की संकुलन क्षमता बावन प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर में क्या कर रहा है कि एक यौगिक जो एक्स तथा वाई तत्वों से मिलकर बना है एक घनीय संरचना में क्रिस्टलित होता है जिसमें एक्स परमाणु घन के कोनों पर तथा वाई परमाणु फलक केंद्र पर उपस्थित है, यौगिक का सूत्र होगा तो एक्स वाई क्यूब इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो right answer option number B में इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फलक केंद्रित घनीय फलक में फलक केंद्रित घनीय जालक में एक एक कोशिका कितनी एकक कोशिकाओं के साथ सहभाजित होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कितना होगा? आठ। ठोस क्षारीय धातु हैलाइडों का रंग किसके कारण होता है? तो एफ केंद्रों के कारण होता है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, एक क्रिस्टल में कितने प्रकार के क्रिस्टल जालक संभव है? तो एक क्रिस्टल में चौदह प्रकार के क्रिस्टल जालक संभव है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। पोटेशियम का क्रिस्टल होता है तो पोटेशियम का क्रिस्टल फलक केंद्रित घनीय जालक में क्रिस्टल होता है कहाँ? फलक केंद्रित घनीय जालक में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एक बोर मैग्नेट बराबर होता है नौ दशमलव दो सात गुने दस पे पावर माइनस चौबीस ए एम स्क्वायर के। Next question, C six H six कैसा पदार्थ है? तो ये लौह चुंबकीय पदार्थ है। सोडियम क्लोराइड का जालक है। अब बताना है कि सोडियम क्लोराइड का जालक क्या है? तो ये अष्टफलकीय जालक है। तो इस वीडियो में इतना ही क्वेश्चन, नेक्स्ट वीडियो में इसका अगला भाग बताएंगे। तब तक वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें।